अभी थोड़े दिन पहले Cosmic Byte का स्टेलरिस controller आया था और वो चल रहा था पीसी पे, एंड्रॉइड, आईओएस, nintendo switch और wireless डोंगल के साथ वो था। और बहुत लोगों की डिमांड थी भैया काश ऐसा controller हमारे को playstation 4 या ps5, ps3 compatibility वाला मिल जाता तो मजा आ जाता। एंड Cosmic Byte ने लगता तुम्हारे दिल की बहुत खास तरीके से सुनी है। Cosmic Byte का Quantum controller आ चुका है हमारे पास, जो wired और wireless तो चलता ही है, PS3, PS4, PS5 with limited compatibility and Android, iOS, PC सब जगह फुल ऑन तगड़ा चलता है। एंड हॉल इफेक्ट जॉयस्टिक जो उसके अंदर थे वो इसके अंदर भी है, ट्रिगर्स ऑल्सो। और ये controller हमारे को मिल जाएगा आज की डेट में टू ट्रिपल नाइन रुपीज का। एंड टू ट्रिपल नाइन पे काफी सही सही चीजों के साथ आता है, जैसे कि मैंने आपको ओवरव्यू दिया। बाकी डब्बा खोलते हैं, सब कुछ जानते हैं इन डिटेल। तो भाई यहाँ पे मिल जाता है कुछ ऐसा बॉक्स और ये बन रखा हमारा controller फुल ऑन RGB वाला हिसाब किताब। क्या करें, controller में भी एफपीएस ले लेंगे। <laughs> और यहाँ पे निकल जाएगा सफेद चादर में हमारा controller. ओहो भाई तगड़ा तो लग रहा है दिखने में। और डब्बे के अंदर यहाँ पे हमारे को एक type A to type C cable मिल जाएगी। और केबल की जो लेंथ है ना वो काफी छोटी है, पिछले वाले controller में भी शिकायत थी, Cosmic Byte वालों को ये थोड़ी बड़ी करनी चाहिए। ये 1.5 मीटर भी नहीं है, बहुत छोटी केबल है, क्योंकि जहां पे wired आप यूज करोगे, आगे बताता हूँ Compatibility में, वहां पे ये छोटी पड़ सकती है। उसके अलावा एक यूजर मैनुअल हमारे को मिल जाएगी। एंड controller के मामले में user manual is very important, because जहां जहां आपको कनेक्ट करना है, कैसे कैसे कनेक्ट होगा, किसी में किसी तरीके से होता है, किसी में किस तरीके से होता है, vibration वगैरह सारी चीजें, इसका थोड़ा खास ख्याल रखना, फेंक मत देना। वैसे मेरी वीडियो से काफी हद तक इंफॉर्मेशन मिल जाएगी, फिर भी user manual is important. <laughs> And भाई यहाँ पे हमारा को कुछ ऐसा controller मिल जाएगा, पूरा का पूरा playstation लेआउट वाला controller है, क्योंकि दोनों एनालॉग स्टिक यहाँ पे हमारी और ट्रायंगल, स्क्वायर, एक्स और ओ वाला बटन यहाँ पे दे रखा है। ट्रैक पैड ऊपर हमारे को मिल जाएगा, डी पैड ये रहा हमारा, और यहाँ पे हमारे को हेडफोन जैक मिल जाता है। playstation पे आप controller कनेक्ट करोगे तो डायरेक्टली हेडफोन आप यहीं से चला पाओगे। और पीछे हमारे को यहाँ पे दो मैक्रोज मिल जाती है। यस, आप मैक्रो कस्टमाइज कर सकते हो, मल्टीपल कीज का कॉम्बिनेशन आपको बनाना हो, फाइटिंग गेम्स में काफी ये काम आती है तो वो हो जाएगी। और कैसे मैक्रो सेटअप करनी है वो यूजर मैनुअल में है। और उसके अलावा यहाँ पे हमारे फुल ट्रिगर्स तो दब ही रहे हैं, लेकिन यहाँ पे हमारे को मिलेगा भाई ट्रिगर का लॉक, जिसको आप ऐसे कुछ इस तरीके से स्लाइड कर दोगे तो हमारा ट्रिगर लॉक हो जाता है और ये सिंगल टैप पे कन्वर्ट हो जाता है। प्रेशर सेंसिटिव ट्रिगर्स हैं इसके अंदर, यानी कि जीरो से लेके वन तक प्रॉपर जितना प्रेस करोगे उतना ये प्रेशर लेगा। लेकिन ये जो प्रेशर सेंसिटिविटी है ये हमारे को कार रेसिंग गेम्स में ज्यादा काम आती है। अगर आपको नॉर्मल गेम खेल रहे हो जहां पे सिर्फ शूटिंग हो रही है, कुछ हो रही है, तो आप इसको टैप ट्रिगर में कन्वर्ट कर सकते हो अपने हिसाब से। उसके अलावा यहाँ पे हमारे को टाइप सी पोर्ट मिल जाएगा और एक यहाँ पे हमारे को रीसेट या कह सकते हो ऑफ का बटन मिल जाता है। और बीच में यहाँ पे हमारे को स्पीकर भी मिलता है। ये सिर्फ ps4 या ps5 limited Compatibility में चलेगा, जहां पे playstation के गेम्स में कुछ हाई पिच साउंड्स आती है ना, वो इस controller से आप सुन पाओगे। जो playstation यूज करते हैं वो समझ गए होंगे मैं क्या बात कर रहा हूँ, समझ गए। <laughs> और भाई ये controller हमारे को ट्रांसपेरेंट डिजाइन के साथ मिलता है। अंदर आप देखोगे ना मदरबोर्ड पे बढ़िया से डिजाइन बन रखे हैं और अंदर की vibration मोटर्स वगैरह बढ़िया दिख जाती है। ऊपर से पूरा का पूरा ग्लॉसी फिनिश में, और जो बॉटम है इसका वो हमारे को थोड़ा ना ग्रिपी फील में मिलता है, मतलब हाफ जो बॉटम है वो ग्रिप में है और उसके अलावा बाकी सारा ग्लॉसी है। एंड जितना ये ग्लॉसी है इस पे स्क्रैचेस वगैरह इजीली आ जाएंगे, बट वो स्क्रैचेस इजीली दिखेंगे नहीं क्योंकि इसका जो कलर है ना वो थोड़ा ग्रेइश साइड है, प्रॉपर ट्रांसपेरेंट नहीं है, तो उसकी वजह से स्क्रैचेस वगैरह काफी कम दिखेंगे। एंड इसके अंदर ना बस यही कलर ऑप्शन है, कोई और कलर ऑप्शन नहीं है। वैसे मेरे हिसाब से ना सॉलिड कलर भी होने चाहिए थे। अगर किसी को RGB के तड़के पसंद नहीं आते तो वो स्टेबल कलर के लिए जा सकता है, जैसे हमारे को स्टेलरिस controller में मिल रहा था ना, ब्लैक सॉलिड कलर भी था और उसके अंदर ट्रांसपेरेंट वाला भी था, वो इसके अंदर भी होना चाहिए था।
नहीं, क्या मतलब जो मैं बोलता हूँ वो तुम कर देते हो, लाने वाले हो क्या? <laughs> Cosmic Byte कमेंट करके बताओ। एंड ओवरऑल अगर बिल्ड की बात करते हैं तो काफी सॉलिड और स्टडी बिल्ड है इसकी, कहीं से ऐसा फील नहीं होता कि थोड़ा मतलब फ्रेजाइल मटेरियल है कुछ है, बढ़िया है controller ओवरऑल। और भाई इस controller में मिलती है हमारे को RGB, और RGB यहाँ पे मिलती है भाई तगड़े वाली, पूरी पाइप सी ट्यूब डाल रखी है इसके अंदर। और अगर आप देखोगे पूरी दोनों सिमेट्रिकल वे में दोनों तरफ से ट्यूब है, और यहाँ पे जो हमारी एनालॉग स्टिक है उसके अंदर भी हमारे को लाइट मिलती है, इसके जो चार बटन हैं उसमें भी हमारे को लाइट मिलती है। और यहाँ पे हमारे को टेन इफेक्ट्स इसके अंदर मिल जाते हैं, जिसके अंदर डिफरेंट डिफरेंट तो हमारे को कलर के इफेक्ट्स मिल जाते हैं बहुत सारे। और आप इसमें RGB इसकी ऑफ भी कर सकते हो, और एक यहाँ पे मल्टी कलर वाला मोड है जो काफी बढ़िया मिलता है। टोटल इसके अंदर हमारे को टेन इफेक्ट्स मिल जाते हैं, जिसके अंदर कुछ फेड वाले कलर भी हैं, यहाँ पे मल्टी कलर वाला भी है और सिंगल सिंगल वाले इफेक्ट्स भी हैं। और जो इसके बटन है ना उसकी लाइट चेंज नहीं होती, सिर्फ यहाँ पे ट्यूब की लाइट चेंज होती है। और ब्राइटनेस भी कंट्रोल कर सकते हो, ऑप्शन बटन दबा के डी पैड डाउन करोगे तो ब्राइटनेस कम होगी और डी पैड अप करोगे तो ब्राइटनेस ज्यादा हो जाएगी। जिस टाइप का आपका सेटअप हो वैसा कलर आप सेट कर लो मैं controller पे, और लास्ट कलर जो आप सेटअप करके रखोगे ना वो controller याद रखता है, तो जब भी आप ऑन करोगे वैसे रहेगा। मेरे को ये मल्टी कलर वाला मोड इसका बड़ा प्यारा लगता है भाई, एकदम एकदम फुल ऑन नशे हो जाते हैं RGB वाले। <laughs> और भाई जब बंदा controller बाय करता है वो भी ऐसा तीन हजार रुपए का controller, तो उसको उम्मीद होती है Compatibility की फुल। एंड ये controller तगड़ी Compatibility के साथ आता है। ये आता है bluetooth वर्जन 5.3 के साथ, तो आप bluetooth मोड पे पीसी से कनेक्ट कर सकते हो, एंड्रॉइड से कनेक्ट कर सकते हो, आईओएस से कनेक्ट कर सकते हो। और bluetooth मोड से कनेक्ट करना इतना कोई मुश्किल नहीं है। यहाँ पे होम बटन और शेयर बटन को आप प्रेस करके रखोगे तो ये पेयरिंग मोड पे चला जाता है, तो पीसी पे, एंड्रॉइड पे, आईओएस पे कुछ इस तरीके से आप कनेक्ट कर पाओगे। और playstation 4 एंड 5 पे भी ये वायरलेसली ही कनेक्ट होता है। ps4 पे तो ऑब्वियसली पूरा आप ढंग से controller को चला पाओगे, लेकिन ps5 पे या तो यूआई पे controller चलेगा या फिर सिर्फ playstation 4 वाले गेम्स में चलता है, ps5 वाले गेम्स में नहीं चलता। अभी तक ps5 वाले controller की चिप आई नहीं है मार्केट पे जिस पे controller डेवलप हो पाए, तो उसके लिए भी आपको इंतजार करना पड़ेगा कंपैटिबल controller का स्पेसिफिकली। और playstation से कनेक्ट करना वैसी है जैसे आप नॉर्मली इसको ऑन करके यूएसबी के थ्रू कनेक्ट कर लो, उसके बाद ये ऑटोमेटिकली पेयर हो जाता है, फिर आप वायरलेसली यूज कर सकते हो। एंड अगर आप इसको पीसी से bluetooth मोड पे कनेक्ट कर रहे हो तो स्टीम पे तो डायरेक्टली चल जाता है, vibration वगैरह प्रॉपरली काम करती है। लेकिन अगर आप थर्ड पार्टी एप्लीकेशन पे चला रहे हो, थर्ड पार्टी गेम्स वगैरह चला रहे हो, समझ गए मैं कौन सी बात कर रहा हूं, तो आप डी एस फोर windows download कर सकते हो, जिसके थ्रू इसकी फुल Compatibility चल पाएगी, vibration वगैरह, इवन बीच का track pad, track pad use करके आपको माउस का कर्सर वर्सर मूव करना हो, वो भी ये controller आपका पीसी पे करवा देगा। और भाई हाईलाइटिंग पार्ट इस controller का, अगर आप इसको wired मोड पे पीसी पे कनेक्ट करोगे तो पहले playstation 4 controller की तरह शो करता है, लेकिन अगर आप इसका ऑप्शन और शेयर बटन एक साथ प्रेस करोगे ना तो ये एक्स इनपुट मोड पे चला जाता है और नेटिवली एक्स इनपुट मोड पे आप wired तरीके से पीसी पे यूज कर पाओगे, जो यूजुअली ऐसे दूसरे wireless controller कनेक्ट नहीं होते। और हाँ, ये वाला जो gamepad है ना, ये स्ट्रेटोस ज़ीनोस gamepad जो हमने रिव्यू किया था ना, उसकी एक डोंगल आती है सेपरेटली, जो आप सेपरेटली बाय भी कर सकते हो, उससे भी आप इसको वायरलेसली कनेक्ट कर पाओगे थ्रू एक्स इनपुट मोड, यानी कि डायरेक्टली windows पे चलेगा डोंगल के थ्रू। एंड ये controller सिक्स एक्सिस जायरोस्कोप के साथ आता है, जो आपके playstation 4 वाले गेम्स में ज्यादा सपोर्ट होगा वहां भी चलेगा। ps5 पे अगर ps4 वाला गेम खेल रहे हो वहां पे भी सेम चीज काम करेगी। इवन पीसी पे भी इसका जायरोस्कोप काम करता है, लेकिन स्टीम की controller सेटिंग में जायरोस्कोप मिलता है, अगर आप वो ऑन कर दोगे तो प्लेयर की मूवमेंट आप जायरो से करवा सकते हो, या अगर आपको शूटर गेम खेल रहे हो स्टीम पे और आपको जायरो के थ्रू अपनी एमिंग वगैरह करनी है, वहां पे ये काम आ जाएगा। हमने स्पाइडरमैन में यूज करके देखा था, प्रॉपरली चल रहा था। एंड ये ps3 पे भी ये चलता है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ wired कनेक्शन पे चलेगा। और वहीं पे मैं बोल रहा था इसकी वायर काफी छोटी है, क्योंकि ps3 पे अगर आप wired मोड पे खेल रहे हो तो आपको बिल्कुल एकदम पास बैठना पड़ेगा। वैसे कोई भी आप टाइप सी केबल लगाओगे वो ये सपोर्ट करता है। और भाई nintendo switch पे भी ये चल जाता है। nintendo switch पे पेयर करना बहुत ईजी है। आप इसको wired कनेक्शन के through type C to type C cable से लगाओगे ना, इंस्टेंटली ये पेयर हो जाता है यूएसबी मोड पे। उसके बाद अगर आप वायर निकाल भी दोगे तो ये वायरलेसली उस पर चलता रहता है। एंड nintendo switch पे फुल Compatibility के साथ चलता है, मतलब vibration वगैरह प्रॉपरली काम करते हैं, इवन सारे बटन भी आराम से काम करते हैं। और vibration की बात हो रही है तो PC, PS4 and PS5 जो Compatibility है वहां पे सब जगह vibration इसकी चलेगी। ps3 पे भी vibration चलती है, nintendo switch पे भी चलती है। एंड्रॉइड और आईओएस पे कोई vibration नहीं चलती। इवन इसका जो जायरोस्कोप है वो भी एंड्रॉइड और आईओएस पे नहीं चलता। एंड जैसे कि wireless आइटम है भाई, battery बैकअप बहुत मैटर करता है। 1000 mAh की battery पैक कर रखी है इस controller के अंदर, और 1000 mAh से आप आराम से 10 टू 12 आवर्स का battery बैकअप एक्सपेक्ट कर सकते हो, जो कि भाई मोर देन इनफ है। खेल लोगे दस बारह घंटे लगातार गेम? अगर खेल रहे हो तो भाई साहब बर्बाद हो चुके हो तुम, <laughs> ब्रेक लेना चाहिए बीच में। और अगर आपके एक्सट्रीम gaming सेशन के बीच में इसकी battery डाउन हो गई, मान लो battery चार्ज करना भूल गए और गेम खेलते हुए आधा अरे यार ये तो डाउन हो गया, तो आप wired कनेक्शन पे चला सकते हो। wired ये हर प्लेटफॉर्म से आराम से चल जाता है, मतलब साथ साथ चार्ज भी होता रहता है और आप गेम भी खेल सकते हो। एंड अब बात करते हैं gaming एक्सपीरियंस की, तो gaming एक्सपीरियंस के मामले में कहीं से कहीं तक डिसअपॉइंट नहीं करता। सबसे पहली चीज vibration, vibration अच्छी खासी काम इसकी करती है और काफी अच्छी खासी vibration फील होती है। बस एक मेरे को vibration से रिलेटेड ड्रॉबैक लगा कि vibration हम कंट्रोल नहीं कर पाते, कि vibration की इंटेंसिटी थोड़ी कम कर लो। भाई किसी किसी को नहीं पसंद होती, जैसे कभी कभी मैं लंबा gaming सेशन कर रहा हूँ या कोई सोल्स वाला गेम खेल रहा हूँ, उसके अंदर ज्यादा इंटेंस मूवमेंट चल रहा है, तो वहां पे vibration मैं चाहता हूँ कि थोड़ी कम रहे, बट इसके अंदर वो ऑप्शन नहीं है, तो वो होना चाहिए था। और भाई इसके अंदर मिलते हैं हमारे को हॉल इफेक्ट ट्रिगर्स और हॉल इफेक्ट जॉयस्टिक। अब जिसको हॉल इफेक्ट नहीं पता, इसके अंदर मैकेनिज्म नहीं होता, इसके अंदर मैग्नेट होती है। ये मैग्नेट के थ्रू वापस आता है, फिर चाहे ट्रिगर हो गया, फिर चाहे आपकी जॉयस्टिक हो गई, और इसके अंदर ड्रिफ्टिंग का इशू इजीली नहीं आता और जल्दी से खराब भी नहीं होते। ये काफी बड़ा प्लस पॉइंट है। और हाँ, जैसे स्वैपेबल जॉयस्टिक हमारे को स्टेलरिस के अंदर मिल रही थी ना, वो इसके अंदर नहीं मिलती। ऑब्वियस सी बात है, ये playstation Compatibility के साथ आता है तो कहीं ना कहीं चीजें इसके अंदर कम होंगी। वो playstation Compatibility के साथ नहीं आता, वो दूसरी Compatibility के साथ आता है, तो उसके अंदर कुछ चीजें हमारे को एक्स्ट्रा मिलती हैं। एंड यहाँ पे हमारे को मैक्रोज मिलते ही हैं जो आप कस्टमाइज कर सकते हो, ट्रिगर लॉक हम कर सकते हैं, प्रेशर सेंसिटिव ट्रिगर इसके अंदर मिलते हैं, और इसके अंदर हमारे को टर्बो बटन का फीचर भी मिलता है जो आप इसकी यूजर मैनुअल में चेक कर सकते हो कैसे सेटअप करना है। एंड टर्बो के अंदर डिफरेंट डिफरेंट लेवल्स है, like three, five, fifteen and twenty five, यानी कि एक बटन एक बार प्रेस करने पे कितनी बार टर्बो पे चलेगा, मतलब वो चलता ही जा रहा है। ये चीज फाइटिंग गेम्स में या शूटिंग गेम्स में बहुत काम आते हैं, जहां पे आपको बार बार टैप करना पड़ रहा है ना, बस बटन दबाया और वो चले जा रहा है, चले जा रहा है, समझ गए ना, तो टर्बो वहां पे काम आ जाता है। तो ओवरऑल एर्गोनॉमिकली बात करें तो इन हैंड फील भी बढ़िया है और gaming का एक्सपीरियंस बढ़िया रहेगा। मतलब अपने प्राइस पॉइंट के हिसाब से कहीं से कहीं तक डिसअपॉइंट नहीं करता। बस एक vibration वाली चीज जो मेरे को लगी वो होनी चाहिए थी। एंड अगर बात करते हैं लेटेंसी की, bluetooth वर्जन 5.3 के साथ आता है, कोई ऐसा लेटेंसी का इशू ही नहीं है। वैसे मैंने एक लेटेंसी टेस्ट किया, आप एक बार वो भी देख लो।
एंड बस यही था इसका पूरा रिव्यू। एंड ओवरऑल अगर इसको कंक्लूड करते हैं, अगर आप playstation 4 के लिए स्पेसिफिकली एक controller देख रहे हो, साथ में आपके पास पीसी भी है, तो आप ये controller डेफिनेटली ऑप्ट कर सकते हो आज की डेट में, अगर आपको RGB के तड़के पसंद है। एंड अगर आपके पास सिर्फ पीसी है या एंड्रॉइड, आईओएस पे या nintendo switch वगैरह पे चलाना है, तो आप स्टेलरिस के लिए जा सकते हो। उसका रिव्यू भी है चैनल पे, आप वो वीडियो भी देख लेना, वो भी एक काफी अच्छा controller है। playstation 4 ऑनर्स ये आपके लिए हो सकता है, या ps5 भी अगर आपके पास है उसके लिए सेकेंडरी controller देख रहे हो ps4 के गेम खेलने के लिए, टेकन वेकन खेलना आपको, तो वहां पे भी ये आपके काम आ सकता है, इवन nintendo switch वालों के लिए भी। तो भाई वाइड Compatibility जैसे कि मैंने आपको बताया, जितने भी आपके घर कंसोल होंगे सब जगह चल जाएगा, एक्सेप्ट ps5 games, उस चीज का ध्यान रखना। एंड 3000 का अगर आपका बजट है और wireless controller देख रहे हो, ये गुड टू गो ऑप्शन आज की डेट में। बाकी आपके क्या थॉट्स हैं कमेंट करके बताओ। तुम्हारी फुल डिमांड आई थी इसलिए हमने रिव्यू करा। पसंद आई वीडियो लाइक मारो एंड कुछ चेकआउट करना हो तो लिंक है डिस्क्रिप्शन में, वहां पे देख लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तक के लिए बाय।
Perfect. Perfect.